Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं ये खूबसूरत सी पगड़ी बनाना सिखाऊँगी। और यहाँ पर जो पगड़ी आज हम सीखेंगे, पाँच और छः नंबर Laddu Gopal जी के लिए सीखेंगे। पाँच और छः नंबर काना को बहुत सुंदर पगड़ी आएगी और बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताया है वीडियो के अंदर, तो आप वीडियो को देखते रहिए, पूरा बीच में स्किप मत करिए, क्योंकि जब आप वीडियो पूरा देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगी कि कैसे हम कलगी बनाते हैं, कैसे हम बेस बनाते हैं। बाकी बेस की वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, उन सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आप दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर का बेस सीखना चाहते हैं, बाकी कलगी आप अपने अकॉर्डिंग बना करके सभी साइज़ की पगड़ी बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की ये पगड़ी बहुत ही सुंदर है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। और तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। अब कान्हा जी की पगड़ी बनाने के लिए हमने देखिए एक कार्ड ले लिया है, इस तरह से थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, ये ज़्यादा मोटा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है। अब जो मेज़रमेंट हमने यहाँ पर लिया है, देखिए ये है इसकी लंबाई सवा छः इंच। अगर आप पाँच नंबर काना के लिए बनाएंगे तो सवा पाँच इंच लेंगे, छः नंबर काना के लिए सवा छः इंच लंबाई लेंगे। अब हाइट देखिए यहाँ पर हमने सवा दो ली है छः नंबर काना के लिए, और पाँच नंबर के लिए आप दो इंच हाइट लेंगे। अब नीचे से देखिए यहाँ पर सवा इंच पर हम ऐसे मार्क कर देंगे। पाँच इंच पाँच नंबर की बनाएंगे तो एक इंच ऊपर छोड़ेंगे, एक इंच नीचे। अब छः नंबर की बना रहे हैं तो सवा इंच यहाँ पर नीचे छोड़ देंगे और एक इंच हम ऊपर छोड़ देंगे। अब यहाँ से इसको देखिए ऐसे मिला देंगे और मिलाने के बाद ऊपर की साइड हमें इस तरह से लाइन कर देनी है, जिससे कि हमें ये पता रहेगा कि यहाँ से हम स्ट्रिप कट करेंगे। अब इसको डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से और फोल्ड करने के बाद ओपन साइड अपनी तरफ रखेंगे और जो ये नीचे का पोर्शन है यहाँ पर हम थोड़ी सी गोलाई करेंगे। जो हमें पगड़ी की गोलाई देनी होती है वो इस तरह से यहाँ पर देखिए ऐसे कर देंगे। अब इसके ऊपर हमें देखिए कपड़ा चिपकाना है, तो यहाँ पर मैं अस्तर का कपड़ा लूँगी और इसको देखिए ऐसे इसके ऊपर पेस्ट करूँगी। फिर यहाँ से ऐसे उल्टा करके कटिंग कर देंगे इधर से और बीच में से कट करके इसको यहाँ पर ऐसे फोल्ड कर देंगे। कपड़ा पेस्ट करने के बाद इसको देखिए हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे, जिससे कि अच्छी तरह से सूख जाएगा और तब तक हम इसकी कलगी बनाएंगे। तो कलगी बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हम नेट की पट्टी को कट करेंगे और इसका मेजरमेंट है देखिए चौड़ाई है यहाँ पर साढ़े चार इंच और लंबाई है देखिए यहाँ से ये ली है मैंने 21 इंच। आपको अगर कम गहरी फ्रिल बनानी हो, कलगी बनानी हो तो आप कम लंबाई भी ले सकते हैं। इस तरह से मैं दो कलगी बनाऊंगी, एक रेड और एक येलो। अब इसको देखिए यहाँ पर डबल कर देंगे पट्टी को और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने येलो कलर में पहले ही सिलाई लगा करके रखी हुई है। अब इसकी हम कलगी बनाएंगे। तो यहाँ से देखिए इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे, एक के ऊपर एक रखते जाएंगे, जिस तरह से प्लेट बनाते हैं, और ऐसे करके दोनों कलगी को हम तैयार करेंगे।
अब देखिएगा इस तरह से हमारी दोनों कलगियाँ बन गई है और कलगी बनाने के बाद देखिए बेस भी हमारा सूख कर रेडी हो चुका है। अब हमने देखिए जो ऊपर ये एक इंच पे जो मार्क लगाया था, यहाँ पर देखिए बीच में एक लाइन की थी, यहाँ से हम इसको ऐसे थोड़ा सा मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद यहाँ पर ऊपर हम देखिए इस तरह से स्ट्रिप कट करेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पर देखिए इस तरह से पूरी पट्टी पर हमें जो पूरी हमारा यह बेस है इस पर ऐसे कट कर लेना है। पट्टियों को कट करने के बाद इसको देखिए हम अंदर की साइड करेंगे और ये जो हिस्सा है इसको बाहर की साइड रखेंगे और ऐसे यहाँ पर ग्लू से देखिए इतना स्पेस करते हुए यहाँ से इसको ग्लू की हेल्प से चिपका देंगे। फिर उसके बाद देखिए ऊपर से हम ऐसे स्ट्रिप मोड़ते जाएँगे, एक बार इधर से और एक बार इधर से, फिर इधर से, फिर इधर से, इस तरह से सारी स्ट्रिप को मोड़ करके आपस में देखिए ऐसे हम चिपका देंगे। अब हम इसको नेट की पट्टी से रैप करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ी एक पट्टी को ले लिया है और इसको देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर एक बार फिर से फोल्ड करेंगे। और आप चाहें तो पहले इसके ऊपर आयरन कर सकते हैं ऐसे मोड़ करके, या आप सिलाई कर सकते हैं। मैं देखिए यहाँ पर ऐसे ही लगाऊँगी इसको, जिनको प्रैक्टिस नहीं है वो इस पर सिलाई लगा लें या फिर प्रेस कर लें। और पीछे से देखिए इसको लगाना शुरू करें यहाँ से और इसको आगे की तरफ ऐसे लेकर आएँ। इस तरह से देखिए बेस कवर करेंगे हम। अगर आप और किसी भी साइज़ का बेस बनाना चाहते हैं पगड़ी का तो मेरे चैनल पर वीडियो अपलोड है, लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप दो नंबर से छः नंबर तक का बेस वहां पर बनाना सीख सकते हैं। देखिए जहाँ जहाँ हमें स्पेस दिखाई देगा वहाँ वहाँ तक हम इसको लेते जाएंगे पट्टी को और इसको रैप करते जाएंगे। बहुत आसानी से पगड़ी बन जाती है, कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी नहीं होती। तो आप अपने Laddu Gopal जी के लिए ज़रूर बना करके देखिएगा। अगर अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, तो मैं आपका हर रिप्लाई का जवाब दूंगी और आपको उसी के अकॉर्डिंग चीज़ें सिखाऊंगी। अब देखिए नीचे का ये स्पेस है, आगे की साइड हम इसको ऐसे ले जाएंगे और ले जाने के बाद यहाँ पर देखिए अब हम फ्रंट पर आ गए हैं। अब पीछे का देखिए थोड़ा सा स्पेस हमारा खाली बचा है, यहाँ पर इसको लेकर जाएंगे पट्टी को पीछे की तरफ को।
और यहाँ से भी देखिए इसको थोड़ा सा चिपका देंगे। और देखिए थोड़ी सी पट्टी एक्स्ट्रा है, इसको कट करके अंदर की साइड ऐसे फोल्ड करके पेस्ट कर देंगे। इस तरह से देखिए बेस बन करके रेडी हो गया है, कितना फिनिशिंग के साथ बना है ये बेस। अब हम इसमें कलगी लगाएँगे तो यहाँ पर देखिए पहले इधर की साइड ग्लू लगा करके मैं यहाँ पर ये रेड वाली कलगी लगा दूँगी। ये देखिए इस तरह से। इसको एक सेकंड के लिए आपको पकड़ करके रखना होगा जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। फिर साइड में जो यहाँ पर देखिए, इस पर हम यहाँ पर ग्लू लगाएँगे और साइड में से भी इसको ऐसे अच्छे से पेस्ट कर देंगे। फिर लगानी है हमें ये वाली कलगी तो यहाँ पर देखिए मैं इस कलगी को यहाँ पर देखिए इस तरह से लगाऊँगी। और इसको लगाने के बाद साइड में से यहाँ से भी हमें इसको पेस्ट कर देना है। तो ग्लू लगा करके यहाँ से भी देखिए ऐसे इसको चिपका देंगे। आप आराम आराम से करते जाएँ, कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आपको नहीं होगी पगड़ी बनाने में, बहुत आसानी से आप बना लेंगे। अब इसको साइड में से भी, यहाँ से भी इस तरह से देखिए हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अब हमें लगानी है इसके ऊपर बूटी तो देखिए यहाँ पर मैं एक चाँद बूटी लूँगी इस तरह से और इस तरह की बूटी यहाँ पर मैं लगा दूँगी। और देखिए एक मेरे पास ये फ्लावर है बना हुआ, ये पहले से ही बना हुआ, मार्केट का बना हुआ है तो मैं इसको भी देखिए ये रेड येलो कलर का ही है तो मैं यहाँ पगड़ी के ऊपर इसको लगाऊँगी तो इससे देखिए खूबसूरती इसकी और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो मैं इस फ्लावर के ऊपर ग्लू लगा करके देखिए इसको भी यहाँ पर ऐसे पेस्ट कर दूँगी। ये देखिएगा। और फिर हम जो ये बूटी है, इसको लगाएँगे यहाँ पर। तो इसके ऊपर देखिए, पहले ग्लू लगाएँगे। और ग्लू गर्म हो, गर्म होती है तो आप थोड़ा ध्यान से करिए, इसमें उंगली जलने का भी डर रहता है। यहाँ पर देखिए मैंने इसको लगाया, उसके बाद हम लगा देंगे एक ये स्टोन यहाँ पर, यानी कि बूटी। आप कैसे भी अपने अकॉर्डिंग पगड़ी को डेकोरेट कर सकते हैं। इसके बाद हमें लेने हैं छोटे छोटे देखिए ये वाले नग, और मैं यहाँ पर लगाऊँगी इनको और इधर की साइड लगाऊँगी।
अब देंगे हम अपनी पगड़ी को फाइनल लुक। तो देखिए यहाँ पर ऊपर कलगी पर छोटे छोटे इस तरह के नग है प्लास्टिक वाले, तो इनको मैं यहाँ पर लगा दूँगी। और देखिए ये फूल के जैसे थोड़े से हमें धागे नज़र आ रहे हैं, तो इन पर भी हमें क्या करना है, देखिए आप फेविक्रिल से या ग्लू की हेल्प से किसी भी चीज़ से इनको लगा दें। तो यहाँ पर देखिए मैं ऐसे ग्लू लगा लूँगी और ग्लू लगाने के बाद यहाँ पर मुझे देखिए जो हमने ये नग लगाए थे नीचे गोल्डन कलर के, वो पेस्ट कर देने हैं। इसके चारों तरफ लगा दूंगी तो इससे लुक बहुत सुंदर हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए धागे भी फिर दिखाई नहीं देंगे, सारे धागे हाइड हो जाएंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर ये फ्लावर की तरह से बन गया है। अब ऊपर कलगी पर लगाएंगे ये वाले नग। देखिएगा फ्रेंड्स, फाइनली हमारी पगड़ी बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है और बहुत ही सुंदर आज की ये पगड़ी बनी है। I hope आपको भी अच्छी लगी होगी, क्योंकि पगड़ी का लुक ही इतना सुंदर है। अगर आपको पसंद आई है ये पगड़ी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और देखिए साथ में आप बेल आइकन भी प्रेस किया करें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाएगी, क्योंकि मेरे चैनल पर बहुत सारी सुंदर सुंदर ड्रेसेस की और पगड़ी की वीडियोस अपलोड हैं, तो आप उन सभी वीडियोस को एक बार ज़रूर चेक करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।